एक्जाम्स की दिनों में एस्ट्टूरंस का तनाव होना सोहाविक है मेरी समझ से तनाव होना वैसा बुरा नहीं होता यदि टेंशन आपको कुछ अच्छा करने के लिए पूस्ट करें तो वह ठीक है अगर अपने स्कूल डेस्क को याद करूं और उसमें से एक्जाम्स और क नालेज मिलती है और नालेज हमें कॉन्फिडेंस देता है जो किसी भी काम को करने के लिए जरूरी है तो इन आवे अगर एक्जाम्स नहीं होते तो आज मैं जो कर पा रहा हूं वह नहीं कर पाता है सब्सक्राइब फरलेज करना सिखक्राइब को यह सबी ठीजें लाइफ में सकस्पुल होने के लिए कहीं ना कहीं क्वा daw प्रेंट्स एक्जाम के समय थोड़ा इश्ट्रिस होना थोड़ा प्रिसराइज होना लाजमी है पर यदि हम एक्जाम को अलग माइंड्सेट्स के साथ हैंडल करें तो हमें फायदा होगा और आज इस वीडियो में मैं आप से ऐसी ही आठ बाते सेर कर रहा हूं तो आईए जा एक्जाम्स अच्छे हैं भले ही आज आपको यह बुरा लगे लेकिन यकीन जानगे यह आपको इतना कुछ सिखा जाते हैं कि आपकी बाकी की लाइफ को कंप्रेटिवली आसान बना देती है हो सकता है आप एक्जाम्स को यह के करवी दवा के रूम में देख रहा हूं जिस से पिए भी ना आपकी बिमारी भी नहीं ठीव हो सकती खुद से बार-बार कहिए मन में दुरहिए एक्जाम्स अच्छे हैं चाहे तो लिखकर दिवार में चिपका लीजी फरक दिखेगा अब नुमबर दो की बात करते हैं नुमबर दो क्या है तैयारी का अलग ही मज़ा ह जी हां एक्जाम्स के तहरी कुछ खास होती है बोड एक्जाम्स हों तो बात ही कुछ और है वह घंटों किताबों में उल्जे रहना अराम लगा गर सुबह उठना फोन पर रेल्स वीडियो की कुर्बानी देना टीवी सीर्स क्रिकेट मैचेस की कुर्बानी देना जाने पर लैंब जलाकर पढ़ना एंड वाटना यह ऐसे पल होते हैं जो रूटीन से बिलकुल अलग होते हैं और इनका अपना ही मजा होता है इन पल को बर्टन के रूप में ना देखें बल्कि इंज्वाय करें अब बात करते नंबर तीन की आपको अपना बेस्ट एफ़ नहीं डाले हैं तो सिर्फ एक्जाम्स के बत परकर्ट शवतकार क्या पर एक्छा भी ना करें क्या हुआ भूल जाएं बस यह देखें कि अब आपके पास कितना समय बचा है और उसमें अपने बेस्ट एफ़ट देने की कोशिश करें यह सोचना बेकार है कि आपके क्लास के और बच्चे क्या-क्या पढ़ चुके हैं कितना रिवाइस कर चुके हैं आप किसी और को देखना की जुरूत है नहीं किसी कंप्रिजन की जुरूत नहीं नहीं अब पैदा भी क्या ऐसा करने से कुछ पैदा है कुछ सालों बाद उसमें से मात्र 10 परसंट से भी कम आपके टेस्में होंगे तो दिखाना किसे बस खुद को इसलिए कुछ ऐसा ना करिए कि बाद में अफ्शूस हो कास मैंने पढ़ाई की होती है और जो भी हो अपना ब्रेस्ट इफर्ड दीजिए और ऐसा करते हुए आप फेल भी हो जाते हैं तो कोई बात नहीं लेकिन बिना इफ पर छोड़ दीजिए अब बात के नंबर चार की नंबर चार की आहिं टाइम इस माप्स एंड टाइम एक लिमिटेड रिस्टोर्स है इसे वेस्ट करना ब्यकूफी है एक्जाम के समय पर ये पाप है ये समय है टाइम को मैश करने का इस माटली मैश करने का यह नहीं कि बस क सब्जेक्ट उठाया और पढ़ना सुनु कर दिया इसे एक स्ट्रेटजी के साथ एप्रोच करिए और श्ट्रेटजी आपकी अपनी बनाई होगी यूनिक होगी एक प्लान आउट करिए कि हर सब्जेक्ट पूरी तरह से कवर हो जाए यह ना हो कि एक सब्जेक्ट को पास दिये और एक को आधे दिन में नेप्टा दिया इतना से बैठिये घरी सांस लीजिए यह सोचे कि आपकी कौन सी सब्जेक्ट को कितना टैम देना डेट वाइस टाप टेवल करिए कोई डिफिकल सब्जेक्ट है तो उसके साथ है इजी सब्जेक्ट पढ़ने का भी प्लान क दोस्तों टाइम से नहीं होता आपके बाद करते हैं नमबर पांच के आपके परेंट्स आपके मार्क से कहिए अदिन आपको प्यार करते हैं पढ़ने के लिए किसे डाटने पड़ती है कि समौता उन प्राकू लोगों को छुड़ दिये जो किताब लेकर ही प्रदा हुए और आपके मेरे जैसे भोलेवारी लोगों को पढ़ने के लिए डाट पढ़ना तो आमसी बात है हमारी पैरेंस बात को लेकर बहुत चिंतित होते हैं कि हम इस कट फोर्ट कंपटिशन याने गला काट के युग में ठीक से सटल हो पाएं एक अच्छी नवकरी और अच्छे नंबर्स का जो गहानाता है वो उन्हें चिंतित कर देता है अगर इनका बच्चा अच्छे नंबर्स नहीं ला पाया तो उसके फूचर क्या होगा यह चिंता उन्हें आपको डाटने और कभ कभी कभी मारने के लिए मजबूर कर देती है इस्पेसली मिडिल क्लास फैमिलिस में जहां अच्छा फ्यूचर अच्छे नंबर्स माना जाता है यह और ग्यादिक देखनें को मिलता है और आप आज की जनेरेशन के हैं आप स्मार्ट हैं अपने परेंट्स की सोच को समझें वो आपको बहुत प्यार करते हैं इतना कि आपको इस यह जो क्रेवल वर्ड में परेशान होते नहीं देख सकते हैं इसलिए वो आपको पढ़ने को कहते हैं उनका सम्मान कर ये ये बात गाट बांध लिए कि वो भले आपको मार्स लाने के लिए इडाक्टें फटका रहे ह लेकिन आप उनकी जान है किसी भी सुरत में माट से कही है दिख आपको प्यार करते हैं ध्यान किया और अरमा करते हैं नमब च्छाए नमब च्छाए क्या है नमब च्छाए है वर्ड इस फुल आप अपर्चनिटीज ओनली अच्छा फ्यूचर अच्छा माट इस बास प्रजेंट बिलुकुल अलाग है बिलुकुल फ्रेसर यह कुछ-कुछ थ्री इडिस की स्टोरी जैसा यह पुराना है उससे बस दो चीज़ें पता है लड़की वह तो डाक्टर लड़का हुआ तो अंजिनियर लेकिन जो नया है वो तो कुछ भी कर सकता है वाइड लाइव फोटोग्रापर भी बन सकता है जिस दिन जिस दुनिया में हम जी रहें वह 10-15 साल पहले की दुनिया से बहुत अलाग है भारत में आज करियर बनाने के धेरों आप से हैं और लगली उनके माक्स से कोई डारेट रिलेशन भी नहीं है आज आप कर्यार में बन सकते हैं और सकते अंजाना क्या है कि आप थैसलिए चलता है कि यह हुआ अच्छा हुआ आप भी बेड़ेल हो जाने पर खुटको जडिर से अधिक मत कुशी बार सफलता की सुर्वार सफलता के साथ होती है इस बात में में सा यकीन करिए आपके साथ जो बेस्ट हो सकता है वही हो रहा है और अगर कुछ गुरा हुआ है तो वो भी आगे चलकर आपकी लाइप से कुछ ऐसे connection हो जाएगा जो कुछ अच्छा सामित कर देगा उन्होंने बाद में खुद अपनी फेमस इस पीच में कहा है कि इससे अच्छा उनकी लाइप में कुछ हो ही नहीं सकता आगे बढ़ते हुए इन चीजों को पूरी तरह से नहीं समझा जा सकता पर जब बाद में हम पीछे मर कर देखते हैं तो घटनाओं को रिलेट कर पाते ह और तब समझ में आता है कि जो हुआ अच्छा हुआ इसलिए रजल्ट्स ना आने पर भी दिल छुटा मत किजिए क्या पता सालों बाद आप भी किसी इस पीच में कहें कि इससे अच्छा आपके साथ कुछ हो ही नहीं सकता था आप आम बात करते हैं नमबर आठ नमबर आठ क्या है डॉन्ड वरी कि लोग क्या कहेंगे यानि कि दुनिया में देख्व तीन तरह की लोग होते हैं जो हमें सफल होते हैं देखना चाहते हैं जाङभी हमारे बैंग ow डं मित्र समंक ALL सु लोग जिन से हम इमोशनली alone अधिक होने नमबर दू जो हमें सफल होते हैं देखना चाह्ते हैं वह ऐसा क्यूं चाहते हैं यह तो मुझे नहीं पता इस गुरुप में कोई हो सकता है कोई भी एक फ्रेंड रिलेटू पड़ोसी या कोई और नम्मर तीन जिनको हमसे कोई मतला भी निजमता बच्चन सचिंते दरकल सारूख खान सलमान जहां तक एजम्स और उसके रिल्स की बाद तो सबसे पहले जो नम्मर तीन के ल अब रिजल्ट को लेकर आप एक नम्मर के लोगों की चिंता नहीं काना चाहिए यह आपकी लाइब के पिलर्स हैं हर प्रस्तिती में आपके साथ खड़े रहने वाले हैं आपके मेताप माता-पिता दोस्त रिलेटू यह जुरूर हो सकता है कि यह उपर से असाना दिखाए पर इतना निश्यत है कि इनसे बड़ा आपकी लाइब में कोई सपोर्ड हो ही नहीं सकता नमबर एक और तीन हो गए बचे को नमबर दो वाले आप खुछ सुचिए जो लोग आपको अस्फल होता देखना चाहते हैं आपको उन्हें कितनी इंपॉर्टस देनी चाहिए हैं अच जरा बीनुर्टस ज़रा डिने वहां जैसे फिल करते हैं कर और यह ने फिल होने पर उने पर रहते होत। रहां थला नहींसे मुझे उन eje час देने क्सिटी में करना करना है है इसलिए इचाहिए हिए अगर आप इस ग्रूप को खुश करेंगे तो आप कभी ने कर पाएंगे जब आप असफर होंगे तो यह कहांगे कि यहीं कहांगे तो क्या फर्स दिविजन तो नहीं लापाएंगे तो यह ज़रूर और कुछ तो सुसाइड करने जैसे बेखोपी भरे काम को भी अंजान देती है ऐसे लोगों पर दया से अधिक गुश्चा आता है बहला आप परोशी की नजुरों से बचने के लिए अपनी महां से हमेशा के लिए कैसे मुझ फेर सकता है इसलिए जहां तक एजांस की बात है अपने बेस्ट एफ़र्ट से आप जो माख ला पाना है लाइए जांस लाइब का एक छोटा सा पार्ट इनका अपना मजा है इसे इंच्छा लगाए और बढ़ते जाए आग बादेश्ट निवेदन आए जड़ी यह वीडियो आपको अच्छा लगाए तो प्लीज कमेंट में के मातम से मुझे बताएं और इसे अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर सेयर करें धन्यवाद